हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, आज के दिन की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो निफ्टी में बहुत ही अच्छी खासी गैप अप ओपनिंग देखने को मिली एंड उसके बाद जो मार्केट का परफॉर्मेंस था वो हम लोग को पॉजिटिव ही देखने को मिला, राइट। सो डेफिनेटली एक अच्छा माहौल फिलहाल तो बनते हुए देखने को मिल रहा है। पंद्रह आठ सौ के ऊपर मार्केट यहाँ पे जाते हुए देखने को मिला है, उसके ऊपर क्लोज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट फिलहाल तो शॉर्ट टर्म के लिए क्यों ना हो, मतलब अगर मैं पाँच दिन का भी चार्ट पैटर्न अगर आपको दिखा दूँ तो देख सकते हैं एक अच्छा खासा मतलब पिटाई के बाद थोड़ा बहुत राहत देखने को यहाँ पे मिला है। एंड इसके पीछे की अगर हम लोग बहुत सारे वजह देखें, उसमें से एक मेन वजह यह है कि अमेरिकन बाजार का पॉजिटिविटी के साथ चलना। यस, अमेरिकन बाजार आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा तरीके से यहाँ पे चल रहा है। अगर आप इसका भी पाँच दिन का परफॉर्मेंस देखोगे तो आप देख सकते हैं सवा पाँच परसेंट भागा है पाँच दिन में। इंडेक्स की बात हो रही है, किसी एक स्टॉक की नहीं। सो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि अमेरिकन बाजार का मूड जब भी पॉजिटिव रहता है, यूजुअली, अगेन कहना चाहूँगा हंड्रेड परसेंट सेम नहीं रहता है, यूजुअली दुनिया भर के बाजार भी हम लोग को उसी तरीके से अच्छे तरीके से चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। ये चीज़ हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करती, बट येस अगर आप प्रोबेबिलिटी की बात करें तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये चीज़ हम लोग को यहाँ पे वर्क करते हुए देखने को मिल जाती है। सो अमेरिकन बाजार में दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँ तो एक बहुत बड़ी रिपोर्ट हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है, राइट। वो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। बट उससे पहले भी आप देख सकते हैं अमेरिकन बाजार का पॉजिटिविटी में रहना, हमारे निफ्टी, अ, फिफ्टी की अगर मतलब फ्यूचर की बात करें वो पॉजिटिविटी में रहना, अमेरिकन बाजार के फ्यूचर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें प्लस माइनस यहाँ पे चल रहा है, राइट। तो ये भी हम लोग को आज के दिन थोड़ा बहुत पॉजिटिव यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बेसिकली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों कि जो अभी का माहौल है थोड़े टाइम के लिए क्यों ना हो सके यहाँ पे पॉजिटिव बन रहा है। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि एक रिपोर्ट भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। मैं अगेन कहना चाहूँगा ये रिपोर्ट कोई मैंने खुद से नहीं बनाई है, ऐसे अलग-अलग बहुत बड़े-बड़े एजेंसीज, कंपनियाँ, ब्रोकरेज हाउस, उनके रिपोर्ट्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। मैं ये भी आप लोगों को बताता हूँ कि कभी भी किसी के ऊपर हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं करना होता है, बट येस किसी चीज़ को इग्नोर भी करना नहीं होता है। आपने पढ़ना होता है, अगर आपको उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगे तो उसको नोट करना होता है। अगर आपको लगे कि नहीं पूरी रिपोर्ट ही बकवास थी तो स्ट्रेट अवे आप उसको इग्नोर भी यहाँ पे कर सकते हो, बट इग्नोर नहीं करना है, इग्नोर करोगे तो पता ही कैसे चलेगा। सो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो ये जो रिपोर्ट हमें देखने को यहाँ पे मिल रही है वो हम लोगों को देखने को मिल रही है JP MORGAN से। यस, JP MORGAN, ये नाम आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे सुना होगा, बहुत बड़ा नाम है, बहुत ही रेप्यूटेड नाम है, राइट। एंड इनके ओर से हम लोग को एक गजब की रिपोर्ट रिलीज होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। एंड ये रिपोर्ट किससे रिलेटेड है? अमेरिकन बाजार से रिलेटेड है। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में इसी हफ्ते में, मैं खुद नहीं बोल रहा, मैं आपको उनकी रिपोर्ट की हेडलाइन भी दिखा दूंगा, इसी हफ्ते में अमेरिकन बाजार में लगभग सात परसेंट की तेजी हो सकती है। एंड इसके पीछे के कुछ लॉजिक्स उन्होंने यहाँ पे बताए, प्लस उन्होंने कुछ और भी पॉइंट्स यहाँ पे बताए। मतलब, अ, देखा गया तो मतलब आने वाला समय ये जो सेकेंड हाफ रहेगा वो कैसे रहेगा, इससे रिलेटेड भी कुछ पॉइंट्स उन्होंने यहाँ पे सामने रखे हुए हैं। अब नो डाउट जब भी मैं इस तरीके की बातें करता हूँ तो बहुत ही वैलिड कमेंट भी आ जाते हैं, सर क्या ये जो JP MORGAN रहते हैं ये बड़े-बड़े रिसर्च मतलब कंपनियां टाइप यहाँ पे रहती है, तो क्या इनके ऊपर भरोसा रखना होता है, क्या ये सही जाते हैं? तो दोस्तों मैं अगेन कहना चाहूँगा कि कोई हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता है। हर किसी की अगर आप लोग हिस्ट्री उठा के देख लेना, मिस्टेक्स आप लोगों को ज़रूर देखने को मिलेगी। स्टॉक मार्केट जैसी चीज़ें जो भी आगे की प्रेडिक्शन की बातें की जाती है ना, ये प्रेडिक्शन अगर देखा गया तो कुछ बेस चीज़ें पकड़कर प्रेडिक्शन किया जाता है, अगर उनमें अगर कोई बदलाव हो जाता है तो डेफिनेटली रिपोर्ट भी फेल हो सकती है। सो बताने का मकसद क्या है, मैं बार बार कह रहा हूँ एक शब्द के ऊपर मतलब इतना ज़्यादा रिपीटेशन हो रहा है, कौन सा प्रोबेबिलिटी। स्टॉक मार्केट की अगर हम लोग बात करें, ये सब कुछ प्रोबेबिलिटी के ऊपर है, परफेक्शन यहाँ पे कुछ नहीं होता है दोस्तों। चाहे आप किसी भी फील्ड की अगर आप लोग बात करें, अच्छा बैट्समैन की बात कर ले, कोई बैट्समैन रोज हंड्रेड नहीं मारता है, जीरो पे भी आउट हो जाता है। फुटबॉल की बात करें तो कोई अच्छा प्लेयर रोज गोल नहीं मारता है, राइट। अच्छे अच्छे प्लेयर्स भी पेनल्टी मिस कर देते हैं। तो वैसे मैं बताना चाहूँगा दोस्तों कि बड़े बड़े कंपनीज रहती है, कोई उनका हंड्रेड परसेंट आप लोगों को रिकॉर्ड नहीं मिलेगा। बट JP MORGAN की अगर हम लोग बात करें तो यस, एक रेप्यूटेड नाम है, इनका प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छा है। अगर ये दस रिपोर्ट्स निकालते तो उसमें आप देखोगे पाँच से छः बार उनके रिपोर्ट्स हम लोग को बहुत कुछ हद तक सही भी जाते हुए देखने को मिल जाते हैं। तो इसीलिए ये नाम इतना बड़ा है। एंड अगर आप चाहो, जैसे मैंने कहा कि मैं किसी को ब्लाइंडली कॉपी नहीं करता हूँ, बट जो भी पॉइंट्स उन्होंने बोले हैं हम स्टडी तो कर सकते हैं, मानना है नहीं मानना है वो आपके ऊपर। एंड जैसे ये कंपनी की बात करें JP MORGAN, तो ये स्टॉक मार्केट में भी लिस्टेड है। कहाँ पे? न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एंड अगर ये कंपनी इतनी ख़राब होती तो आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देख सकते हो। परफॉर्मेंस तो हम लोग को अच्छा ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है, राइट। तो ऐसा इग्नोर नहीं करना होता है, हम लोग बोल देते हैं अरे छोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, कभी-कभी ऐसे हिस्ट्री में हुआ है कि बड़े-बड़े ब्रोकरेजेस हाउस ने, ब्रो कंपनीज ने कुछ भी वाहियात रिपोर्ट निकाले हैं, पर हमें वो समझ में आता है तो हम लोग उसको इग्नोर कर देते हैं। बट अगर जेन्युइनली कोई चीज़ रहेगी तो उसको हम लोग ज़रूर फॉलो करते हैं, ठीक है। अभी आ जाते हैं दोस्तों, JP MORGAN ने यहाँ पे जो बातें रखी है वो सेकेंड हाफ से रिलेटेड रखी है। सेकेंड हाफ मतलब अभी जुलाई से लेकर यहाँ पे सेकेंड हाफ, वहाँ पे आप लोगों को पता है ईयरली कैलेंडर के हिसाब से देखा जाता है, जुलाई से लेकर दिसंबर तक का परफॉर्मेंस। अभी एक हाफ खत्म हो गया जून से लेके, माफ कीजिएगा, जनवरी से लेके जून तक एक हाफ खत्म हो गया। सो जुलाई से लेके दिसंबर तक क्या-क्या हो सकता है, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स उन्होंने यहाँ पे बताए हैं। एंड सेवन परसेंट की तेजी भी क्यों आएगी ये भी उन्होंने यहाँ पे बताया, तो उसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे जरूर आएंगे। तो पहले रिपोर्ट के साथ ही यहाँ पे चलते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई है, ये आने वाले छः मंथ का प्रेडिक्शन उन्होंने यहाँ पे फिलहाल तो सामने रखा हुआ है। सबसे पहले तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे JP MORGAN का मानना है कि यहाँ पे यूएस मार्केट रिसेशन की ओर फिलहाल तो यहाँ पे जाते हुए देखने को उनको नहीं मिल रहा है। यस, चांसेस इसके बहुत कम नज़र आ रहे हैं, बट उनके हिसाब से उन्होंने बताया कि नहीं मिल रहा है। अभी ऐसे ही नहीं बोलेंगे कि वहाँ पे क्यों मंदी देखने को नहीं मिलेगी, तो उसके पीछे का रीज़न है। तो उन्होंने कहा कि फेडरल रिजर्व, फेडरल रिजर्व इससे रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा अवेयर है एंड इसके चलते वो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव यहाँ पे डिसीजंस भी लेते हुए देखने को मिलेंगे। अभी एग्रेसिव हो के सबसे बेसिक क्या हो सकता है, यस, इंटरेस्ट रेट हाइक।
सो 75 बेसिस पॉइंट का ऑलरेडी रेट हाइक हुआ है एंड आने वाले समय में भी इसी प्रकार से हम लोग को एग्रेसिवली रेट हाइक होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। एंड इसकी के बदौलत अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये रेट हाइक सब कुछ किया क्यों जाता है, तो आप सभी लोगों को पता है सबसे बड़ा जो वहाँ का प्रॉब्लम है, हर किसी का प्रॉब्लम है, वहाँ का ही नहीं बोलना चाहिए बट वहाँ पे ज़्यादा है इन्फ्लेशन। सो इन्फ्लेशन कितना चल रहा है अमेरिका में बात करें तो 9.4%, राइट। मैं यहाँ पे थोड़ा एक बार लिख लेता हूँ, 9.4% के आसपास। एंड बताया जा रहा है कि सेकेंड हाफ में इतना एग्रेसिवली डिसीजन होगा कि यही इन्फ्लेशन आपको 4.2% तक देखने को मिलेगा। फेडरल रिजर्व का टारगेट क्या है, 2%, तो वो इतना इमीडिएटली अचीव नहीं होगा, बट बताया जा रहा है कि यहाँ पे 50% तक इन्फ्लेशन हम लोग को कंट्रोल होते हुए देखने को मिलने वाला है सेकंड हाफ में। इतने बड़े डिसीजंस यहाँ पे लिए जाने वाले हैं। एंड अगेन कहना चाहूँगा ये उनका रिपोर्ट है, एक्सपेक्टेशन वाली बातें हैं, यहाँ पे हकीकत में क्या होगा उसके लिए तो मतलब देख, मतलब बोलते हैं ना, अ, ऐसी भी चीज़ें होती है कि, अ, हम जिसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, अगर वैसी कुछ चीज़ें हो गई तो ये चीज़ें चेंज भी हो सकती है। बट अगर हम लोग नॉर्मल चीज़ें अगर ऐसा ही कंटिन्यू रहा ये वाला माहौल तो डेफिनेटली यहाँ पे ये 9.4 से 4.2 तक इतना इन्फ्लेशन हम लोग को कम होते हुए देखने को ज़रूर मिल सकता है। ये भी JP MORGAN ने फिलहाल तो यहाँ पे बताया है। प्लस ग्लोबल ग्रोथ की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, पूरे दुनिया की ग्रोथ की बात करें, तो ये भी उन्होंने बताया कि फर्स्ट हाफ में अ, उन्होंने प्रेडिक्ट किया था समवेयर, अ, सवा परसेंट के आसपास उन्होंने प्रेडिक्ट किया था। एंड, अ, उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अभी आने वाला सेकंड हाफ में यही ग्रोथ आप लोगों को 3% से ज़्यादा देखने को मिलेगा। एंटायर ग्लोब की वो यहाँ पे बात करें, दुनिया भर की ग्रोथ की यहाँ पे बात कर रहे हैं। एंड इसके पीछे का मेजर फैक्टर भी उन्होंने यहाँ पे बताया है एंड वो है चाइना। आप सभी लोगों को पता है चाइना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है दुनिया में। अगर कुछ गिने चुने कंट्रीज अगर हम लोग निकालते हैं, जैसे कि अमेरिका है, यूरोप के कुछ कंट्री है, चाइना है, INDIA भी अभी धीमे धीमे करके आगे यहाँ पे आ रहा है, राइट। ये कुछ ऐसी कंट्रीज है जहाँ पे अगर कुछ हुआ तो पूरे दुनिया भर में हम लोगों को उसका मतलब इम्पैक्ट देखने को मिल जाता है। एंड चाइना का फर्स्ट हाफ बहुत ही ख़राब रहा, प्लस कोविड जैसे सिचुएशंस देखने को मिले थे, लॉकडाउन देखने को मिला था। सो इसके चलते उनकी जो ग्रोथ थी फर्स्ट हाफ की वो हम लोग को लिटरली 0% ही देखने को मिली थी। बट ये जो सेकंड हाफ है चाइना के लिए बहुत सॉलिड रहने वाला है, 7.5% की ग्रोथ यहाँ पे हम लोगों को चाइना में यहाँ पे आते हुए देखने को मिलने वाली है। एंड इसके चलते दुनिया भर के जितने भी ये जो सारी चीज़ें हम लोग को रुकावटें देखने को मिली है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग हब की बात करें तो चाइना तो बहुत बड़ा है, आप लोगों को पता है, तो वो सारी चीज़ें हम लोग को अच्छी तरीके से रिलीज़ होते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगी। एंड इसीलिए यहाँ पे जो सेकेंड हाफ है ग्लोबल ग्रोथ से रिलेटेड, ये बहुत ही एग्रेसिवली हम लोग को आगे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे JP MORGAN का ही रिपोर्ट है कि उन्होंने यहाँ पे बताया कि यहाँ पे मंदी नज़र नहीं आती है, प्लस यहाँ पे फेडरल रिजर्व अवेयर है, इन्फ्लेशन यहाँ पे नीचे आएगा सेकेंड हाफ के हिसाब से बताया जा रहा है, रेट हाइक्स होंगे। तो इसके चलते अभी जो प्राइसेस उनको देखने को मिल रहे हैं, उन्होंने ये सारी रिपोर्ट अमेरिकन बाजार के हिसाब से बताई है, तो उनको वो बहुत ही चीप या फिर आप बोल सकते हैं रीजनेबल प्राइसिंग देखने को मिल रही है स्टॉक्स के हिसाब से। सो ये भी चीज़ें उन्होंने बताई उनके शेयर होल्डर्स को, मतलब कोई अगर इस रिपोर्ट के ऊपर भरोसा रखकर डिसीजन लेना चाहता है तो उन्होंने कहा कि इस लेवल पे शेयर्स शायद से आप लोगों को कभी देखने को मिलेंगे। अमेरिकन बाजार की बात की जा रही है क्योंकि बहुत ही अच्छे दाम के ऊपर बहुत सारी कंपनीज देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो मानना है नहीं मानना ये तो हर किसी का अपना अपना इंडिविजुअल ओपिनियन है जो कि यहाँ पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि JP MORGAN JP MORGAN ने बताया कि आने वाले ये जो नेक्स्ट हफ्ता है, मतलब ये जो स्टार्ट हुआ है, उसमें अमेरिकन बाजार में सेवन परसेंट की तेजी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। एंड उसके पीछे का रीज़न है दोस्तों रीबैलेंसिंग। यस, आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हम लोग को इंडेक्स जो रहता है उसमें चेंजेस चेंज होते हुए देखने को मिल जाते हैं कि रीबैलेंसिंग के वजह से एक बहुत ही अच्छा पॉजिटिव माहौल यहाँ पे बनते हुए देखने को मिलेगा। कुछ अच्छे हम लोग को स्क्रिप्ट भी ऐड होते हुए देखने को मिलेंगे एंड इसके चलते अच्छा खासा पैसा हम लोग को यहाँ पे इनफ्लो आते हुए देखने को मिलेगा किसमें, अमेरिकन बाजार में। तो इसके चलते अमेरिकन बाजार एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा सकता है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये JP MORGAN ने ये सारी बातें यहाँ पे सामने रखी हुई है। अगर आप चाहो तो इससे रिलेटेड बहुत सारे रिपोर्ट्स है। ये देखिए, JP Morgan sees the portfolio rebalancing lifting the US stock seven percent next week. So definitely अभी ये देखने वाला चीज़ रहेगा कि उन्होंने ये जो सारी बातें सामने रखी हुई है क्या ये सही जाती है या नहीं जाती है। बट जैसे मैंने कहा कि स्टडी तो करना यहाँ पे बनता है कि रीबैलेंसिंग के चलते ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल सकती है। और इसका मेन आउटकम क्या है कि अगर अमेरिकन बाजार अगर इस तरीके से अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस देगा तो डेफिनेटली दुनिया भर के बाजार भी हम लोग को थोड़ा बहुत इतना पीटने के बाद थोड़ा बहुत तो अच्छा रिलीफ रैली दिखाते हुए देखने को मिल सकते हैं, जिसमें हमारा इंडियन मार्केट भी ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये सारी बातें स्टडी करने वाली है, अभी सच होता है नहीं होता है। एंड अगेन कहना चाहूँगा इसमें कोई अनप्रेडिक्टेबल अगर कोई रीज़न आ गया, जैसे कि अगर हफ्ते की अगर हम लोग बात करें सात दिन में, अब सात दिन मतलब एक हफ्ते में पाँच दिन ही मार्केट चलता है, लेट से अगर कोई बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल न्यूज़ आ गई, जैसे कि रशिया वर्सेस यूक्रेन कुछ तो बहुत ही बड़ा अटैक कर दिया न्यूक्लियर विक्लियर, तो फिर ये चीज़ें फेल हो जाएगी ऑब्वियसली। फिर मार्केट तो अपने नॉर्मल हिसाब से रिएक्ट करेगा नेगेटिवली ही। बट अगर कुछ नहीं हुआ तो JP MORGAN ने जैसे यहाँ पे बोला है कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को मिल सकता है। सो डेफिनेटली इस रिपोर्ट को आप भी चाहो तो यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं, गूगल के ऊपर भी अवेलेबल है। देखा गया नॉर्मली ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई है एज अ इन्वेस्टर स्टडी करने के लिए ठीक है, यूजुअली देखा गया तो ये ट्रेडर लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर देखा गया तो JP MORGAN बताने की कोशिश क्या कर रहा है कि पाँच दिन यहाँ पे सात परसेंट तक तेजी रह सकती है अमेरिकन बाजार में, तो कोई अगर यहाँ पे शॉर्ट कर रहा है तो उन्होंने थोड़ा बहुत यहाँ पे संभल कर रहना चाहिए। ये ट्रेडर लोगों के लिए एक्चुअली देखा गया तो रिपोर्ट कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, उन्होंने इससे रिलेटेड ज़्यादा स्टडी करनी चाहिए। बट स्टिल हम इन्वेस्टर है, फिर भी ये चीज़ों को सेकेंड हाफ जैसे मैंने आपको बताया कि क्या क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है वो भी मैंने आप लोगों के सामने रखा है, तो ये चीज़ आप लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे रिपोर्ट ज़रूर थी। सो अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, यहाँ पे हम किसी के ऊपर ब्लाइंडली कॉपी यहाँ पे भरोसा नहीं रखते। अभी इस रिपोर्ट में आपको कौन कौन सी चीज़ें जेन्युइनली वैलिड लगी वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और कौन सी चीज़ें आपको ऐसे लगी कि नहीं ये तो बेतुकी बातें उन्होंने बोल दी, वो भी आप चाहो तो यहाँ पे बोल सकते हो। सो ये जो भी बातें मैंने आपके सामने रखी ये अगले छः महीने का प्रिडिक्शन उन्होंने सामने रखा हुआ है। एंड ये जो सात परसेंट की तेज़ी है वो सिर्फ यहाँ पे इस हफ्ते की बात की है, तो ये देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्टर यहाँ पे बनने वाला है। तो देख लेते हैं क्या वाकई में ऐसी भयंकर तेज़ी यहाँ पे रहेगी, क्योंकि सात परसेंट इंडेक्स भागना मतलब बहुत ही ज़बरदस्त बात रहेगी। तो चलिए चेक कर ही लेते हैं। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।